नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
तीसरी लहर में लंबे समय के लिए संक्रमित हो सकते हैं बच्चे। कोरोना की संभावित तीसरी लहर को देखते हुए डॉक्टरों के प्रशिक्षण का काम शुरू किया गया है। इसी कड़ी में रविवार को रिम्स में अंतर्राष्ट्रीय वेबिनार के माध्यम से डॉक्टरों, विभागाध्यक्ष, वरिष्ठ प्राध्यापकों व छात्र छात्राओं को तीसरी लहर को लेकर कई महत्वपूर्ण जानकारियां दी गई। वेबिनार में यूके से जुड़े विशेषज्ञों ने बताया कि वहां बच्चों के इलाज को लेकर जो प्रोटोकॉल है और भारत में जो प्रोटोकॉल है उसमें अधिक फर्क नहीं है, लेकिन इलाज को और बेहतर करने के लिए कुछ बदलाव करने की ज़रूरत है। बता दें, यूके में कोरोना से पीड़ित बच्चों में छः महीने तक संक्रमण के विभिन्न लक्षण देखे गए हैं। झारखंड में मानसून एक बार फिर कमजोर पड़ गया है। मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार अगले तीन चार दिनों तक स्थिति ऐसे ही रहेगी। तेरह और चौदह जुलाई को राज्य के कुछ इलाकों में बारिश होगी, मेघ गर्जन हो सकता है और वज्रपात की भी आशंका जताई गई है। पंद्रह और सोलह जुलाई तक अधिक बारिश का पूर्वानुमान नहीं है। बता दें, रांची में एक जून से अब तक चार सौ संतानवे मिलीमीटर बारिश हुई है। झारखंड के 1215 सरकारी स्कूलों में शुरू होगी कंप्यूटर की पढ़ाई। राज्य के 1215 सरकारी स्कूलों में कंप्यूटर की पढ़ाई शुरू होगी। बता दें, एक दो दिनों में स्कूलों में कंप्यूटर लैब स्थापित करने के लिए निविदा की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। टेंडर जेम पोर्टल के माध्यम से निकाला जाएगा। झारखंड शिक्षा परियोजना ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। गौरतलब है कि राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान के तहत राज्य के सरकारी हाई स्कूलों व प्लस टू स्कूलों में कंप्यूटर की पढ़ाई की योजना शुरू की गई थी। अभियान के बंद होने के बाद इसे समग्र शिक्षा अभियान के तहत संचालित किया जा रहा है। इसके तहत एक स्कूल को कंप्यूटर लैब स्थापित करने के लिए साढ़े छः लाख रुपए दिए जाते हैं। योजना के तहत साठ फीसदी राशि केंद्र सरकार और चालीस फीसदी राशि राज्य सरकार देती है। निजी स्कूलों की मनमानी के खिलाफ गंभीर हो सरकार। झारखंड अभिभावक संघ की वर्चुअल बैठक रविवार को अजय राय की अध्यक्षता में हुई। बैठक में कई मुद्दों पर चर्चा हुई। अजय राय ने कहा कि निजी स्कूलों की मनमानी के खिलाफ सरकार और प्रशासन को गंभीर होना चाहिए। उन्होंने कहा कि निजी स्कूलों द्वारा सिर्फ ट्यूशन फीस लेने का पिछले वर्ष का विभागीय आदेश इस वर्ष भी लागू होना चाहिए, क्योंकि इस वर्ष कोरोना का प्रकोप पिछले वर्ष से ज़्यादा है। बाबा बैद्यनाथ मंदिर जल्द खुले, Irfan Ansari. झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी के कार्यकारी अध्यक्ष और जामताड़ा विधायक डॉक्टर Irfan Ansari ने देवघर स्थित बाबा बैद्यनाथ धाम मंदिर का पट शीघ्र खोलने की मांग की है। उन्होंने मुख्यमंत्री Hemant Soren से मांग की है कि सभी धार्मिक स्थलों को कोविड नियमों के अंतर्गत खोलने की इजाज़त दी जाए। मंदिर बंद रहने से देवघर का पंडा समाज पूरी तरह से प्रभावित हो रहा है और वहां की अर्थव्यवस्था भी प्रभावित हो रही है।
JAC board matric inter result जुलाई के आखिरी हफ्ते तक। झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक ने दसवीं और बारहवीं के रिजल्ट की तैयारी में जुटा है। संभावना है कि जुलाई के आखिरी हफ्ते में रिजल्ट घोषित कर दिए जाएं। हालांकि अभी तक सभी छात्रों की प्रायोगिक परीक्षाएं नहीं हो सकी है। प्रायोगिक परीक्षा में पेच अब भी फंसा हुआ है। प्रायोगिक परीक्षा को लेकर आपदा एवं प्रबंधन विभाग के हरी झंडी का इंतजार है। बता दें, मैट्रिक व इंटरमीडिएट परीक्षा में राज्य भर से सात लाख तिरसठ हजार छात्र छात्राएं हैं। रांची ट्रैफिक पुलिस को फोन कर बताएं कहां लगता है जाम। राजधानी रांची में सड़क जाम एक बड़ी समस्या है। बता दें, अनलॉक के बाद सड़कों पर इतनी भीड़ है कि वाहन रेंगते नजर आते हैं। ट्रैफिक पुलिस के लगातार प्रयास के बाद भी शहर को जाम से निजात नहीं मिल पा रहा है। ऐसे मामलों को लेकर अब रांची के ट्रैफिक एसपी ने नई पहल शुरू की है। ट्रैफिक एसपी ने आम लोगों से अपील की है कि जाम लगने की वजह बताएं ताकि उसे दूर कर ट्रैफिक को सुगम बनाया जा सके। आयुष्मान भारत योजना में सूचीबद्ध 200 अस्पतालों ने इलाज किया बंद। आयुष्मान भारत के तहत सूचीबद्ध राज्य के अस्पतालों में 200 अस्पतालों ने योजना के तहत इलाज करना बंद कर दिया है। बता दें, कई माह से इन अस्पतालों ने एक भी मरीज का इलाज इस योजना के तहत नहीं किया है। शनिवार को आयुष्मान भारत समस्या एवं सही समाधान विषय पर आयोजित वेबिनार में यह बात सामने आई। वहीं कई अस्पतालों ने बीमा कंपनी द्वारा भुगतान जानबूझकर लंबित रखने तथा अकारण शो काज करने की शिकायत की है। उषा देवी को नहीं बचा पाए डॉक्टर। रांची के रिम्स में ब्लैक फंगस बीमारी से जूझ रही उषा देवी की रविवार सुबह 10 बजे मौत हो गई। बता दें, उषा देवी की तबीयत सुबह में बिगड़ गई थी, लेकिन तीन घंटे तक कोई डॉक्टर देखने नहीं आया। परिजनों ने बताया कि सुबह छः बजे से ही मरीज की हालत खराब थी, पल्स बढ़ गया था और ऑक्सीजन लेवल भी साठ तक पहुंच गया था। झारखंड में उनचास नए केस मिले हैं, जो रांची से दो, पूर्वी सिंहभूम से छः, हजारीबाग से आठ, बोकारो से पाँच, धनबाद से दो, रामगढ़ से दो, कोडरमा से तीन, पलामू से चार, गुमला से दो, लातेहार चार, खूंटी दो, सिमडेगा दो, जामताड़ा दो, साहिबगंज पाँच मरीज मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या इक्यावन सौ उन्नीस है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या चार सौ ग्यारह है। भारत में सैंतीस हज़ार छः सौ पैंतालीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चार लाख पैंतालीस हज़ार छः सौ तिहत्तर है। सीबीएसई ने तैयार किया बोर्ड परीक्षा का पहला सत्र। कोरोना वायरस संक्रमण की तीसरी लहर की आशंका को देखते हुए सीबीएसई यानी central board of secondary education ने 2021-22 में दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षाओं के लिए विशेष मूल्यांकन योजना की घोषणा की है। सीबीएसई के नए मापदंडों के अनुसार शैक्षणिक सत्र 2021-22 के पाठ्यक्रमों को दो भागों में विभाजित किया जाएगा। अब परीक्षा एक बार नहीं बल्कि दो बार होगी।
झारखंड में वैक्सीन खत्म, अगले तीन से चार दिनों तक बंद रहेंगे केंद्र। कोरोना वैक्सीन की कमी के कारण झारखंड में पिछले कई दिनों से टीकाकरण की सुस्त रफ्तार अब थमने के कगार पर पहुँचने लगी है। हालत यह है कि जहाँ कोविशील्ड वैक्सीन पहले से ही खत्म है, वहीं अब कोवैक्सीन भी बहुत कम संख्या में बचा है। बता दें, रविवार को राजधानी रांची समेत कई जिलों में टीकाकरण पूरी तरह ठप रहा, वहीं कुछ जिलों में छिटपुट टीकाकरण हुआ। वैक्सीन की नई खेप के आने तक अगले तीन से चार दिनों तक यह स्थिति बनी रह सकती है। निजी अस्पतालों के लिए अब पाँच प्रतिशत ही रिजर्व रखी जाएगी वैक्सीन। स्वास्थ्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने बताया कि अब निजी संस्थानों के लिए पाँच प्रतिशत ही वैक्सीन रिजर्व रखी जाएगी। अभी तक पच्चीस प्रतिशत वैक्सीन रिजर्व रखी जा रही थी। यह वैक्सीन गरीबों को भी नहीं मिल रही है। बता दें, केंद्र सरकार से आग्रह किया जा रहा है कि वैक्सीन उपलब्ध कराया जाए। अभी तक छिहत्तर लाख लोगों को राज्य में वैक्सीन मिली है। इसकी रफ्तार बढ़ाने की जरूरत है। संस्कृत भाषा सीखने के लिए बारह से शुरू हो रहा ऑनलाइन क्लास। संस्कृत भारती झारखंड के द्वारा 12 जुलाई 2021 से संस्कृत भाषा को सीखने का सुनहरा अवसर प्रदान किया जा रहा है। बता दें, संस्कृत भारती झारखंड के प्रांताध्यक्ष डॉक्टर ताराकांत शुक्ला ने बताया कि 12 जुलाई से आरंभ हो रहे ऑनलाइन सरल संस्कृत संभाषण वर्ग का उद्घाटन होगा। इसके लिए पंजीकरण की प्रक्रिया पूरी कर ली गई है। अब तक 1548 लोगों ने इसमें पंजीकरण कराया है, जो संस्कृत पढ़ने के लिए उनके उत्साह को दर्शाता है। बता दें, ऑनलाइन वर्ग 10 दिनों तक चलेगा। आज से बकायेदारों से राजस्व वसूली के लिए काटी जाएगी बिजली। झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड के विद्युत आपूर्ति क्षेत्र रांची द्वारा सोमवार से राजस्व वसूली के लिए अभियान चलाया जाएगा। इस दौरान वैसे उपभोक्ताओं के घरों की बत्ती गुल जाएगी जिनका दस हजार रुपये से ऊपर का बिजली बिल बकाया है। आज से 17 जुलाई तक बिजली ब्याज माफ कैंप। सोमवार से 17 जुलाई तक झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड का एक मुफ्त समझौता योजना को लेकर कैंप लगाया जाएगा। इसमें ग्रामीण उपभोक्ता जिनका 31 मई तक बिजली बिल बकाया है, उन्हें ब्याज माफ कर चार आसान किस्तों में बिल भुगतान की सुविधा दी जाएगी। झारखंड के बारह लाख पचपन हजार किसानों का नहीं बना केसीसी, इकतीस जुलाई तक करने का निर्देश। झारखंड के बारह लाख पचपन हजार सात सौ पचपन किसानों का अब तक क्रेडिट कार्ड नहीं बनने को मुख्यमंत्री Hemant Soren ने गंभीरता से लिया है। इस संबंध में मुख्यमंत्री के सचिव द्वारा कृषि निदेशक को आदेश दिया गया था कि वैसे सभी किसानों जो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के लाभुक हैं, उन्हें किसान क्रेडिट कार्ड से आच्छादित करना है। मुख्यमंत्री का आदेश मिलते ही कृषि निदेशक ने सभी जिला कृषि पदाधिकारियों को पत्र लिखकर 31 जुलाई 2021 तक सभी किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड से आच्छादित करने का निर्देश दिया है।
लाइट हाउस प्रोजेक्ट में फ्लैट लेने में लोग नहीं दिखा रहे रुचि। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत रांची नगर निगम द्वारा धुरवा में लाइट हाउस प्रोजेक्ट का निर्माण किया जा रहा है। यहाँ एक हज़ार आठ फ्लैट का निर्माण किया जाना है, लेकिन यहाँ फ्लैट लेने को लेकर लोग रुचि नहीं दिखा रहे हैं। हालात यह है कि एक जुलाई से नगर निगम ने लोगों से आवेदन लेना शुरू किया है, लेकिन ग्यारह जुलाई तक मात्र बीस लोगों ने ही फ्लैट के लिए आवेदन दिया है। कोरोना के कारण नहीं निकाली जाएगी जगन्नाथ रथ यात्रा, मुख्यमंत्री। वैश्विक महामारी कोरोना से उत्पन्न परिस्थितियों को देखते हुए इस वर्ष भी जगन्नाथ रथ यात्रा नहीं निकाली जाएगी। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने लोगों से आग्रह किया है कि आप सभी अपने घरों में ही रहकर भगवान जगन्नाथ की पूजा अर्चना करें। जगन्नाथ यात्रा निकालने में असमर्थ जताते हुए सीएम Hemant Soren ने इसके लिए क्षमा मांगी है। पलामू में 24 जुलाई तक परिवार स्वास्थ्य मेला पखवाड़ा। विश्व जनसंख्या दिवस के अवसर पर रविवार को उपायुक्त सह जिला दंडाधिकारी शशि रंजन ने एमएमसीएच में परिवार स्वास्थ्य मेला पखवाड़ा का उद्घाटन किया। 24 जुलाई तक चलने वाले परिवार स्वास्थ्य मेला पखवाड़ा में राज्य स्तरीय पदाधिकारियों के द्वारा क्षेत्र भ्रमण किया जाएगा। परिवार नियोजन के प्रति जागरूकता तथा जनसंख्या नियंत्रण के लिए नसबंदी एवं महिला बांध्यकरण को लेकर प्रोत्साहित किया जाएगा। बुड्डू अनुमंडलीय अस्पताल में बनेगा ट्रामा सेंटर, अर्जुन मुंडा। स्वास्थ्य और चिकित्सा को लेकर केंद्र सरकार गंभीर है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में हुई कैबिनेट की बैठक में चिकित्सा सुधार के लिए पच्चीस हजार करोड़ रुपए जारी किए गए हैं। झारखंड में भी केंद्रीय सहायता की राशि का सदुपयोग कर जनता को लाभ पहुंचाया जाना चाहिए। एन एच तैंतीस पर लगातार हादसों को देखते हुए बुड्डू अनुमंडलीय अस्पताल में ट्रामा सेंटर बनाया जाएगा। ये बातें केंद्रीय मंत्री और खूंटी सांसद अर्जुन मुंडा ने कही। वे शनिवार को बुड्डू अनुमंडलीय अस्पताल में कोरोना की तीसरी लहर को देखते हुए 50 बेड के कोविड सेंटर एवं ऑक्सीजन प्लांट का निरीक्षण कर रहे थे। धन्यवाद।